हेलो फ्रेंड्स हाई नमस्कार वेलकाम आप सभी का नाम करुणा शर्मा आज आपके बीच में एक शांदा टोपिक जो आप बोल सकते हो जवलन टोपिक जो आज का है वो रहेगा आतम निर्वर भारत चलिए फ्रेंड्स आप 25 से 30 मिनट तक सेशन के साथ जोईन रहेए कोई भी बीच में लेफ्ट ना करें और आप बिल्कुल ध्यान से सुनें चलिए हम सबसे पहले टाइटल क्लियर करते हैं कि आतम निर्वर का अर्थ क्या होता है आतम का मतलब होता है फ्रेंड्स स्वाम होता है अर्थात आप अपनी जिन्दगी सवारने के लिए और अपनी इच्छाओं की पूर्थी करने के लिए किसी पर निर्वर ना रहके आप अपना रोजगार स्लम बनाएं मतलब आप अपने पल्वूते पर जीवन यापन करें तो लिए आज मैं आपसे एक स्वाल पु प्लीज इंट्रेक्टिव रखें आप बताएं क्या जिस समय भारत में ना तो सरकार थी आज तो जमाना चेंज हो गया है ने संसादन थे ने ही नोकरियां थी तो क्या उस समय भारत आतम निर्वर नहीं था बिल्कुल था फ्रेंड्स सोने की चिडिया था भारत उस समय भी प्रदेख विक्ति अपना काम खुद करता था श्रम करता था और स्वावलं भी बनने का और हमेशा एक जुट रहने का परिवार के साथ में के काम करने का और एक दूसरे की परकति में शहयों करते थे जिस कारण से भारत है वो विश्व गुरू बना फ्रेंड्स आज आप देख रहे हो कि दूसरे देशों की पुरूना में भी भारत की पुरूना ज्यादा संपन देश है चलिए आज हम भी अपना योगतान देते हैं 12 माई 2020 को जो परदान मत्री ने नारा दिया आतम निरबर भारत उसमें हम भी संकल्पित होते हैं और कैसे फ्रेंड्स आज के सेशन से आप सीखे जाएंगे माँ आपको विश्वास दिलाती हूं कि आपका हर चीज के परतिन नजरिया बदल जाएगा तो इस और आपका खुद का रहेगा देखते हैं सेशन में कैसे आप पहले पुद को पिर अपने परिवार को फिर अपने समाज क तो आज पास के लोगों को, फिर सहर को, गाहों को, डिस्टिक को और फिर पूरे के पूरे भारत को आप कैसे आतम निरवर्बर बना सकते हैं? तो क्या आप ready हैं? Start करते हैं, friends. पहली slide से, मैं बात करते हूँ आपसे कि हम लोग कोई भी काम क्यों करते हैं आज हम इतने लोग इकटे हो रखें हैं जूंके तो मैं आपसे पुछना चाहूंगी कि हम कोई भी काम क्यों करते हैं हमारे में से बहुत सारे जो लीदर हैं वो डोक्तर होंगे, वकील होंगे, पैसे से टुपांदार, इंजिनियर, उसके बाद बड़े-बड़े जो आपके पास टीचर, प्रोफेसर, सिंग को हमारे समाज में बहुत बड़ा ओदा दिया जाता है